हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? सर्दियों का मौसम चल रहा है, सर्दियों में आते हैं बहुत ज़्यादा फ्रेश आंवले। आंवला जो होता है वो सेहत के लिए बिल्कुल अमृत के समान होता है। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी आंवले के अचार की रेसिपी, जो इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है कि आप उसे कभी तक भी रखेंगे वो ख़राब नहीं होगा। तो इसके लिए ले लिए मैंने फ्रेश आंवले। मैंने ये वज़न में करीब एक किलो आंवले लिए हैं। आप कोशिश करें कि आप बड़ा और पका हुआ आंवला लें अचार बनाने के लिए और दागदार भी आंवला ना हो। तो अब हमें क्या करना है, इन आंवलों को पहले अच्छे से धोकर पोंछ लेना है, बिल्कुल भी मॉइस्चर इनमें नहीं रहना चाहिए। और अब इस तरीके से एक छलनी ले ली मैंने और इसमें मैंने इन आंवलों को रख लिया। अब हमें करना है इन आंवलों को स्टीम। अगर आपके पास स्टीमर हो तो ठीक है, अदरवाइज़ इस तरीके से एक भगोने में आप ये छलनी को सेट कर दें और इसे ढककर करीब 10 से 15 मिनट स्टीम होने दें, जब तक कि आंवला काफ़ी अच्छे से बॉईल ना हो जाए। देखिए मैंने करीब 15 मिनट आंवलों को स्टीम कर लिया है। आप इस तरीके से दबा कर देखिए, अगर ये दब रहे हैं तो समझिए कि आंवला स्टीम होकर रेडी है। अब आप इन्हें निकाल लें। और अब इस तरीके से आंवले के ऊपर कट मार्क जैसे बने हुए होते हैं, तो जब ये उबल जाता है तो वो जो कट मार्क से एकदम अलग-अलग फाँके बड़ी आसानी से निकल जाती हैं। तो इस तरीके से आप सारे आंवलों को अलग-अलग कर लें और छोटी-छोटी फाँकों में डिवाइड कर लें। बहुत ही आसानी से आप इस काम को कर देंगे, हाथों से ही बड़े आराम से ये हो जाएगा बॉयल होने के बाद। और इस तरीके से सारे आंवलों को आप निकाल लें। देखिए मैंने सारे आंवलों की फाँकों को इस तरीके से अलग कर लिया है। अब आप इन आंवलों को करीब एक से दो घंटा धूप में रख दें, जिससे इनका बिल्कुल मॉइस्चर भी सूख जाएगा और फिर अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। चलिए अब बना लेते हैं मसाला। इसके लिए ले लिया मैंने एक बड़ा चम्मच जीरा, दो बड़ा चम्मच काली सरसों या राई, दो बड़ा चम्मच पीली राई और एक चम्मच सौंफ की। अब हमें इन मसालों को हल्का सा रोस्ट करना है, जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और इनका पूरा मॉइस्चर सूख ना जाए। बहुत ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक से दो मिनट रोस्ट कर लें। हल्का सा जैसे चटकने की आवाज़ें आने लगे तो समझिए आपका मसाला रोस्ट होकर एकदम से रेडी है। देखिए करीब एक दो मिनट हो गए हैं, मसाला रोस्ट हो चुका है। अब आप इसे कम्प्लीटली ठंडा हो आंवलों को भी हमने करीब दो घंटे धूप में सुखा लिया था और अब मैंने ले लिया करीब कुछ कलियां लहसुन की, वज़न में करीब सौ ग्राम होगी और सौ ग्राम ही मैंने ले ली हरी मिर्चें, जो ये कम तीखे वाली मिर्ची होती है, इन्हें भी मैंने अच्छे से पौंछ कर कट कर लिया था। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनसे। चलिए अब मसाला तैयार कर लेते हैं। अब पहले आप वो सारी चीज़ें जो हमने रोस्ट करके रखी थी उन्हें आप एक मिक्सी के जार में डाल लें। अब इसमें डालें आधा चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच अजवाइन, आधा छोटी चम्मच हींग डाल दें और करीब दो चम्मच नमक डाल दें। नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ही रखें। अब डाल दें एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर और दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर। ये तीखा तो कम होता है लेकिन अचार का कलर बहुत अच्छा आता है। तो लीजिए हमारा मसाला भी रेडी है।
अब मैंने ले लिया एक पैन, अब इसमें मैं डाल लूँगी करीब एक बड़ी कटोरी सरसों का तेल। इस अचार बनाने के लिए अधिकतर सरसों के तेल का इस्तेमाल ही किया जाता है और कभी भी तेल को कच्चा अचार में ना डालें। अब पहले आप इस तेल को जब तक गर्म कर लें जब तक कि इसमें से धुआँ ना उठने लगे। ऐसा करने से आपका अचार सालों भी ख़राब नहीं होता। देखिए तेल में से धुआँ उठने लगा है, यानी कि अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें से थोड़ा सा तीन से चार चम्मच तेल आप निकाल कर अलग रख दें और इस तेल में आप डाल दें वो लहसुन की कलियाँ जो हमने छील कर रखी थी। इससे क्या होगा, इनका मॉइस्चर भी सूख जाएगा और कलियाँ थोड़ी सी सिक भी जाएँगी। और अब डाल दें एक चम्मच सौंफ की, आधा चम्मच अजवाइन और बिल्कुल वन फोर चम्मच कलौंजी। इन्हें खड़ा ही डालें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। देखिए हमारी मतलब जैसा तेल हल्का गर्म रहे तभी आप ये सारी चीज़ों को डाल दें, इससे ये हल्की सी सिक भी जाएँगी। चलिए अब अचार बना लेते हैं। अब मैंने एक बाउल में डाल लिया आंवला, अब इसमें डाल दें हरी मिर्चें, नमक डाल दें एक से डेढ़ चम्मच, क्योंकि नमक थोड़ा ज़्यादा ही रखें। एक चम्मच नॉर्मल मिर्ची पाउडर डाल दें और अब डाल दें दो बड़े चम्मच के करीब वो मसाला जो हमने पीस के रखा था और अब इसमें ऐड कर दें वो ऑयल। और अब इन सारी चीज़ों को आप किसी सूखे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लें। एक चीज़ का ध्यान और रखें अचार बनाने के लिए कि आप जो भी बर्तन, स्पून, जो भी चीज़ें लें वो बिल्कुल भी गीली ना हो, मतलब एकदम मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सूखी चीज़ें लें आप, क्योंकि कई बार हल्का सा भी कुछ गीला पानी का असर रहता है तो हमारा अचार जो है वो ख़राब हो जाता है। देखिए मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस अचार को रखना है आपको करीब तीन दिन धूप में। तो आप इसके ऊपर एक पतला सा कपड़ा बांध दें और इसे करीब तीन दिन आप धूप में रख लें। ऐसा करने से क्या होगा, ये जो आंवला है बहुत अच्छे से गल भी जाएगा और दूसरा ये अचार आप कभी तक भी रखेंगे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। देखिए मैंने करीब तीन दिन इस अचार को धूप में रख लिया था और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा अचार बिल्कुल रेडी हो चुका है। मसालों का भी कितना फाइन कलर इसमें आ गया है। बस अब इस अचार को भर लें आप किसी सूखी बरनी में, बरनी भी बिल्कुल सूखी हो। तो लीजिए दोस्तों, हमारा ये टेस्टी सा आंवले का अचार सर्व के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इन सर्दियों में आप भी बनाइए टेस्टी सा आंवले का अचार। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर के साथ। धन्यवाद।